हेलो फ्रेंड्स, आज हम PE ratio that is price to earning ratio के बारे में डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड, PE RATIO की डेफिनेशन क्या है? The price to earning ratio is the measure of the share price relative to the annual net income earned by the firm per share. Friend, क्या है कि PRICE TO EARNING RATIO जो है वो हमें बताते हैं VALUE FOR MONEY. देखिए, PE RATIO होती है friend price of the share of share divided by EPS per year. तो फ्रेंड, ईपीएस क्या होता है? एक साल ने में एक साल में कंपनी के शेयर ने कितनी कमाई की, ठीक है, ये earning per share per year हो गया। तो फ्रेंड, मान लीजिए एक शेयर का मार्केट प्राइस है सौ रुपये और वो एक साल में दस रुपये कमा रहा है, earning per share per year कितना हो गया? दस। तो इसका जो PE RATIO होगा वो होगा hundred price divided by earning per share per year, that is ten. तो हो गया जे टेन। ठीक है फ्रेंड, तो सिंपल है PE RATIO. PE RATIO क्या है? PRICE TO EARNING per share. ये हमें बताती है VALUE FOR MONEY, मीन कि हमने किसी कंपनी में कितने रुपए लगाए और हमें एक साल में कितना रिटर्न मिलेगा। मान लीजिए फ्रेंड, किसी कंपनी की PE RATIO है सौ, तो ये डायरेक्टली हमें ये बता रही है उस टाइम पे कि यदि मैं कंपनी में सौ रुपये निवेश करूँगा तो मुझे कंपनी एक साल में एक रुपये कमा के देगी। ठीक है फ्रेंड, PE RATIO डायरेक्टली क्या बताती है कि यदि मैं साल कंपनी में जितने रुपए निवेश करूँगा उतने रुपए पे मुझे एक रुपया मिलेगा। जितनी कंपनी की पी उतने रुपए पे एक रुपया कमा के देगी एक साल में। और दूसरे शब्दों में कहें, मान लीजिए कंपनी का earning per share per year constant है, कुछ नहीं बढ़ रहा है कुछ नहीं कम हो रहा है, पर ईयर is constant. तो फ्रेंड, जो कंपनी मेरे शेयर को डबल करेगी, that is यदि मैंने सौ रुपया लगाया है, मान लीजिए दस हज़ार रुपया लगाया, उसकी PE RATIO हंड्रेड है और उसका earning per share per year constant है, कांस्टेंट है, ठीक है फ्रेंड, तो वो मेरे रुपये को दस हज़ार मुझे सौ सालों में कमा के देगी। इसका सिंपल सा मीनिंग ये है कि यदि earning per share per year constant है तो जितनी PE RATIO है उतने सालों में मेरा रुपया डबल होगा। फिर मैं रिटर्न्स की बात नहीं कर रहा हूँ, शेयर मार्केट में रिटर्न्स कि शेयर का प्राइस तो कभी भी ऊपर नीचे जा सकता है, मैं कह रहा हूँ कि जो वो कमाएगी कंपनी उससे। फ्रेंड आप इसको एक एग्जांपल से भी समझ सकते हैं। मान लीजिए आपके पास एक हाउस है, आप उसको रेंट पे दे देते हो, आपने वो ख़रीदा एक लाख रुपए में, ठीक है फ्रेंड, और आपके पास उसका जो रेंट आ रहा है एक साल का वो आ रहा है पाँच हज़ार, ठीक है। तो जो आपके इस इन्वेस्टमेंट की PE RATIO होगी वो होगी, आपका प्राइस कितना है एक लाख, और आपकी एक साल की इनकम कितनी है, कमाई कितनी है पाँच हज़ार, देखिए कट गया, तो आपके आ गया PE RATIO ट्वेंटी। तो यदि आपका वो हर साल पाँच हज़ार पे ही किराया रहेगा, कुछ बढ़ाएगा नहीं, तो आपका रुपया डबल कब होगा, बीस सालों में। आपको बीस सालों में उतना रुपया कमा के देगी जितना आपने लगाया है, ठीक है फ्रेंड, सिंपल है ना। और फ्रेंड एक बात और होती है कि जो शेयर का प्राइस होता है, कई लोग कहते हैं कि एक शेयर पचास हज़ार का है वो कॉस्टली है, और एक शेयर दस रुपये का है वो सस्ता है, चीप है। तो फ्रेंड मैं आपको यदि अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊं, मेरे कॉस्टली और चीप शेयर के प्राइस से डिसाइड नहीं करता, PE RATIO से डिसाइड करता हूँ, PE RATIO से, इससे तो डिसाइड नहीं करता मैं कॉस्टली। क्योंकि फ्रेंड मान लीजिए एक प्रॉपर्टी है, मैं आपको एक एग्जांपल से बताता हूँ। एक प्रॉपर्टी है, दो प्रॉपर्टी है फ्रेंड, ठीक है फ्रेंड, इसका प्राइस है एक लाख रुपया कुल प्रॉपर्टी का, और इसका भी प्राइस एक लाख है, दो प्रॉपर्टी अलग अलग मालिक है फ्रेंड। उन्होंने क्या किया, इस प्रॉपर्टी के तो कर दिए दो हिस्से, ठीक है फ्रेंड, दो हिस्सों में बेच दी, दो शेयर बना दिए। एक का प्राइस हो गया पचास हज़ार और दूसरे का प्राइस भी पचास हज़ार हो गया। पर जो दूसरा मालिक था उसने क्या किया, इस प्रॉपर्टी के दस हिस्से कर दिए। दस के आप जितने भी कर लीजिए फ्रेंड, मान लीजिए पच्चीस हिस्से कर दिए फ्रेंड, तो क्या हो गया, पच्चीस हिस्से, एक हिस्से का प्राइस कितना होगा, एक शेयर का प्राइस कितना होगा, चार हज़ार, ठीक है फ्रेंड। तो आपके अकॉर्डिंग कौन सी महंगी है, आप डायरेक्टली करें शब्दों में तो पचास हज़ार है, पर फ्रेंड उसकी वो तो देखिए आप, उसकी लैंड भी तो ज़्यादा है ना, लैंड दोनों की सेम थी, इसने पच्चीस हिस्से कर दिए, इसने सिर्फ दो किए, इसकी वजह से इसका पचास हज़ार है, इसका चार हज़ार है। और अभी मैं दूसरे शब्दों में कहूँ कि इस एक का रेंट आ रहा है एक साल का दस हज़ार और इसका एक पार्ट का रेंट आ रहा है जो पच्चीस हिस्से हुए, इसका आ रहा है चार सौ रुपये। ठीक है फ्रेंड, तो देखिए ये इसकी PE RATIO कितनी होगी, देखिए प्राइस कितना है पचास हज़ार और कमा कितना रहा है एक साल में दस हज़ार, तो कितना आ गया PE RATIO पचास हज़ार बाई दस पाँच। और इसकी PE RATIO कितनी होगी, ये कमा रहा है चार, चार हज़ार प्राइस है, चार सौ कमा रहा है, तो इसकी PE RATIO होगी दस। तो फ्रेंड देखिए कौन ज़्यादा कमा रहा है, मान लीजिए इसने दस हिस्से भी खरीद लिए, पंद्रह हिस्से खरीद लिए मान लीजिए इसने, इसके, इसने एक खरीदा एक बंदे ने, इसने पंद्रह हिस्से खरीद लिए, ठीक है। तो पंद्रह हिस्से कितने में आए इसको, पंद्रह गुना चार हज़ार, साठ हज़ार में खरीद लिया एक व्यक्ति ने इसको, और दूसरे व्यक्ति ने इसका एक हिस्सा खरीदा, और पंद्रह इसको किराया कितना आएगा, पंद्रह गुना चार सौ कितना आएगा, छः हज़ार रुपये। और इसका एक हिस्सा खरीदा बंदे ने पचास हज़ार में, उसको कितना किराया आ रहा है दस हज़ार। तो कौन बेनिफिट में है फ्रेंड, जिसने पचास हज़ार में एक हिस्सा खरीदा, क्योंकि उसको दस हज़ार रुपये किराया ज़्यादा आ रहा है। तो यदि और PE RATIO निकाली पाँच, इसकी आ रही थी दस, तो PE RATIO हमें क्या बताते हैं, डायरेक्टली बताती है कि हमारा VALUE FOR MONEY कितना है। ठीक है फ्रेंड, तो शेयर के प्राइस से कॉस्टली और चीप डिसाइड नहीं होता फ्रेंड, वो डिसाइड होता है हमारा कि कितना PE RATIO है। तो फ्रेंड अभी हम आप कहेंगे, आपके माइंड में दूसरी बात आ जाएगी, अभी आप कहेंगे कि जो लो पी वाले शेयर है फिर तो मैं वही खरीदूंगा, फिर मेरे को हाई पी वाले एक शेयर है जैसे कोल इंडिया हो गया, ऐसे जो शेयर है सरकारी कंपनी उनका PE RATIO तो पाँच है, वो डिविडेंड भी अच्छा देते हैं। और जो दूसरे शेयर है जैसे H U L, Britannia, Nestle, उनका PE RATIO तो सत्तर सत्तर है, सत्तर अस्सी, तो मैं उनके शेयर क्यों खरीदूंगा फिर, मैं तो इसके ही खरीदूंगा। लोग उस उनमें निवेश करके पागल हैं, फंसे हुए हैं, आपको कोल इंडिया जैसे शेयरों में निवेश करना चाहिए। तो फ्रेंड जहाँ पर भी कन्फ्यूजन रहती है, देखिए माना कि कोल इंडिया का प्राइस अभी वन फिफ्टी है, मान लीजिए वन फिफ्टी चल रहा है और वो एक साल में कमा रहा है पच्चीस रुपये, तो उसका अर्निंग पर शेयर PE RATIO हो गया छः, ठीक है। और एच यू एल क्या है, अभी प्राइस मान लीजिए दो हज़ार है, वैसे बाईस सौ के अराउंड है तो दो हज़ार मान लेते हैं, और वो कमा रहा है एक साल में पच्चीस रुपये, मान लीजिए पच्चीस रुपये, पच्चीस से ज़्यादा कमा रहा है तो पच्चीस मान लेते हैं हम, तो इसका PE RATIO हो गया एटी। ठीक है फ्रेंड, सिंपल है ना। अभी आप कहेंगे कि देखिए VALUE FOR MONEY तो मेरे को इसमें मिल रहा है, मेरे को छः रुपये पे एक रुपया मिल रहा है और इधर अस्सी रुपये पे एक रुपया मिल रहा है। पर फ्रेंड यदि आप इसके पिछले कुछ सालों का डाटा देखेंगे तो क्या दिखेगा आपको, ये हर साल पच्चीस रुपये ही कमा रहा है पिछले दस सालों से, पच्चीस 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 हर साल। और ये क्या था इस कंपनी का, एच यू एल का क्या था, जी कोल इंडिया मान लीजिए, Coal India Limited C I L. H U L क्या क्या था, दो हज़ार दस में पाँच रुपये कमा रहा था और अभी पच्चीस रुपये कमा रहा है। और अभी क्या पता दस सालों में ये पच्चीस का ढाई सौ हो जाए, और क्या पता मान लीजिए पाँच सौ हो जाए दस सालों में, और उसका पच्चीस ही रहे, क्या पता कम भी हो जाए, बीस रह जाए। तो देखिए यदि मैं देखूँ, मान लीजिए इसका पच्चीस का पच्चीस रहा, बीस भी नहीं मानते, पच्चीस का पच्चीस रहा, तो इसकी PE RATIO कितनी रहेगी, छः, और इसका होगा पाँच सौ अर्निंग पर शेयर, तो इसकी PE RATIO कितनी रह जाएगी, चार, दो हज़ार डिवाइडेड बाई चार, दो हज़ार, क्योंकि इसका अर्निंग पर शेयर दस सालों में पाँच सौ हो गया ना, तो चार रहेगी। तो फ्रेंड देखिए अभी कौन सा सस्ता हो रहा है, जे छः जे चार, और फ्रेंड ऐसा नहीं है कि इसकी चार रह जाएगी, ये शेयर का प्राइस और बढ़ जाएगा क्योंकि इसमें ग्रोथ दिख रही है। ये तो मैं आपको करंट प्राइस पे खरीदे हुए के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ। ये दस साल बाद आप इसको दो हज़ार के अकॉर्डिंग देखोगे तो आपकी PE RATIO ओनली चार ही रह जाएगी, मैं उसके अकॉर्डिंग बता रहा हूँ। वैसे तो शेयर का प्राइस काफ़ी बढ़ जाएगा। तो फ्रेंड आपने ये भी देखना है कि उसमें ग्रोथ कितनी हो रही है, शेयर में ग्रोथ हो भी रही है या नहीं हो रही है। यदि ग्रोथ हो रही है तो उसकी वजह से उसकी PE RATIO ज़्यादा है। ठीक है फ्रेंड, तो यदि ईपीएस कंपनी का कांस्टेंट है हर साल, जब कम हो रहा है या डिक्रीज हो रहा है, तो उन उन शेयरों का PE RATIO जो होता है वो कम होता है, लो। और किनका कम होता है फ्रेंड, जिनमें स्कोप नहीं है आगे। मान लीजिए आज तो अच्छा खासा स्कोप है, पर हमें पता है दो चार सालों में ये कंपनी पिट जाएगी क्योंकि इसका काम ही नहीं रहेगा। जैसे कोई हाथ से लिखने वाला व्यक्ति है, अभी पर हाथ से लिखने वाला हैंड रिटन काम करता है, पर हमें पता है कि आने वाले टाइम में अभी कंप्यूटर का बहुत ज़्यादा है चल रहा है, तो हाथ से लिखा हुआ कोई एक्सेप्ट नहीं करेगा क्योंकि गलतियाँ होती है, राइटिंग भी अच्छी नहीं होती, तो हर कोई कहेगा कंप्यूटर का चाहिए। तो अभी तो उसका अच्छा खासा कमा रहा है, पर आने वाले तीन चार सालों में उसका बिजनेस ठप हो जाएगा। तो क्या होगा, उसका PE RATIO कम होगा क्योंकि पता है कि आने वाले सालों में उसका काम खत्म हो जाएगा। और एक कंप्यूटर वाला है, फिर मैं जब आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, आप इसको सीरियस मत लीजिए, कंप्यूटर वाला है, उसका भी कुछ खास नहीं चल रहा क्योंकि लोगों को इतनी नॉलेज नहीं है। लोग कहते हैं कि इसको पे हम कैसे यकीन करें, पर आने वाले टाइम में क्या होगा, सब कुछ कंप्यूटर वाला हो जाएगा। जो बड़े रिटेल बड़े निवेशक हैं उनको पता है कि सब कुछ कंप्यूटराइज होना है। तो वो यदि आज एक रुपया कमा रहा है और उसका प्राइस सौ रुपये है, तो वो उसको और भी खरीदेंगे, क्या पता उसको दो सौ रुपये ले जाए, क्योंकि उनको पता है कि जो आज एक कमा रहा है वो कल सौ भी कमाएगा। तो क्या करेंगे, उसका PE RATIO अभी दो सौ तक भी लेके जा सकते हैं वो। यदि वो दो सौ लेके तो दो सौ हो जाएगा, पर इसका क्या है अभी दस है, क्या पता इसका और प्राइस कम कर दे तो पाँच कर दे। ठीक है फ्रेंड, तो इस पे भी हमारा PE RATIO डिसाइड करता है कि कंपनी का बिजनेस कैसा है आगे। यदि कंपनी का बिजनेस अच्छा है, आगे अच्छा बढ़ने वाला है, तो उसके शेयर की डिमांड ज़्यादा रहती है और उसका PE RATIO भी ज़्यादा रहता है, क्योंकि डिमांड ज़्यादा है तो लोग ज़्यादा खरीदेंगे और उसका प्राइस ऑटोमेटिकली बढ़ता रहेगा। ठीक है फ्रेंड, और फ्रेंड जो PE RATIO होता है वो दो तरह का होता है, एक होता है कंसोलिडेशन पी, कंसोलिडेशन, कंसोलिडेशन और एक होता है stand alone P ratio, stand alone. पहले तो ये समझिए ना, कंसोलिडेशन मीन पूरा मिला के, स्टैंड और अकेला। फ्रेंड मान लीजिए कंपनी है, एबीसी कंपनी है, वो बिजनेस कर रही है एबीसी का, और उसको उससे जो अर्निंग पर शेयर है उसके वो हो रहा है पाँच रुपये। और फ्रेंड ये स्टैंड अलोन हो गया जो उसने खुद स्टार्ट किया कंपनी का और खुद का ही है, ठीक है फ्रेंड। और एक उसने दूसरे के बिजनेस में निवेश कर रखा है और उसको अर्निंग पर शेयर आ रहा है वहाँ से दो रुपये, ठीक है फ्रेंड। यदि मैं इसकी स्टैंड अलोन PE RATIO निकालूंगा तो प्राइस तो एक ही होगा ना एबीसी कंपनी का, जो शेयर मार्केट में एक प्राइस होगा, मान लीजिए प्राइस है उसका सौ रुपये, तो उसका जो स्टैंड अलोन PE RATIO आएगा वो आएगा उसकी stand alone earning per share, क्योंकि उसकी खुद की कंपनी से जो अर्निंग पर शेयर है वो पाँच है, तो कितना आ गया ट्वेंटी। और फ्रेंड जो उसने दूसरों में निवेश कर रखा है तो उसका जो total consolidation earning per share होगा वो सात रुपये होगा। तो इसको यदि मैं सौ को कंसोलिडेशन PE RATIO निकालनी है, ये होगी स्टैंड अलोन PE RATIO, तो मुझको इसको सौ से सात से डिवाइड करना पड़ेगा total consolidation P earning per share, तो वो कितना आ जाएगा फोर्टीन पॉइंट समथिंग, ठीक है फ्रेंड। तो फ्रेंड मे बी आपको अभी तक PE RATIO का अच्छे खासा क्लियर हो गया होगा, और फ्रेंड आपको पता लग गया होगा कि शेयर का प्राइस जो होता है वो उसके प्राइस से नहीं देखना चाहिए कॉस्टली है चीप है, वो देखना चाहिए कि वो हमें कितना रिटर्न दे रहा है PE RATIO के मुकाबले। और फिर ऐसा भी नहीं देखना चाहिए कि जिसका PE RATIO कम है वो अच्छा है, वो भी हमें देखना चाहिए कि उसमें ग्रोथ है, वो बढ़ भी रहा है या नहीं, पिछले कुछ सालों से कांस्टेंट तो नहीं, ठीक है। इन सब बातों को देख के ही हम शेयर प्राइस को खरीदने का डिसीजन लेना चाहिए। Okay friend, thanks.